तो बेसिकली हूँ को एक जॉब मिला था स्कूल में तो उसे गाने के क्लास में आना ही पड़ता। तो आज भी वो गाना सिखाने चला आया था। एक ही दिन में वो बच्चों के साथ इतना घुल मिल गया था कि वो आज दिल खोल के बच्चों को सिखाने लगता है। क्लास ख़त्म होने के बाद वो घर के लिए जा ही रहा था कि अचानक से उसे ख्याल आता है कि वो क्लास में कुछ भूल के आया है। उसे ही लेने वो जब ऊपर आता है तब वो देखता है कि फिर से गाने का क्लास हो रहा था। उसे तब सब कुछ समझ में आ जाता है। ये दो दिन वो जो बच्चों को गाना सिखा रहा था ना, वो बहुत खुश था, पर अचानक से ये सब जानने के बाद वो एकदम से उदास हो जाता है। हु को लग रहा था कि शाओचुन ने उस पर दया की थी, पर शाओचुन कहती है वो भला और क्या करती, वो पूरे दिन कमरे में बैठ के सिगरेट पीता था, क्या वो अपनी आंखों के सामने उसे बर्बाद होते हुए देखती। असली रीज़न जानने के बाद हु के अंदर शाओचुन के लिए जो नाराज़गी थी वो थोड़ा सा कम हो जाती है। अगले दिन ये सब मिलके शीजी के पार्टी पे जा रहे थे। वैसे ये पार्टी तो नहीं थी, कह सकते हैं ये लोग पिकनिक करने जा रहे थे। इनको लगा था कि शीजी शायद कैफ़े में ही इनको ट्रीट देने की बात की थी, पर शीजी तो इनके लिए एक गाड़ी भी बुक नहीं की थी। लोकेशन पे पहुंचने के लिए इन्हें चल के ही जाना पड़ता। इतनी दूर चल के आने से सब थक गए थे। हूँ कहता है कि अगर उसे पहले पता होता तो वो कभी नहीं आता। सिर्फ हूँ ही नहीं बाकी भी यही सोच रहे थे। और शीजी तो इनसे काम करवाने के लिए भी लेके आया था। वैसे शुरू शुरू में तो सबको बहुत गुस्सा आ रहा था, सब बोर हो रहे थे, पर बाद में ना उन्हें मज़ा आने लगता है ये करने में। थोड़ी देर बाद फेंग आंटी शाओचुन की मॉम और लैंड लेडी मिलके सबके लिए खाना लगा देती है। खाने की तैयारी इतनी अच्छी हुई थी कि सबके अंदर जो एक अफसोस था ना यहाँ पे आने के लिए, वो दूर हो जाती है। खाना वाना हो जाने के बाद शुहोंग यहाँ अकेली आके बैठी थी। थोड़ी देर बाद शीजी उसे ढूंढते हुए यहाँ चला आता है। शुहोंग को ना फेंग आंटी के लिए बुरा लग रहा था क्योंकि वो सब यहाँ एक दिन काम करके ही थक गए थे और फेंग आंटी को रोज ये काम करना पड़ता था। पैसों के लिए उन्हें इस उम्र में भी काम करना पड़ रहा था। शुहोंग को लग रहा था बाकियों से ज्यादा फेंग आंटी की जिंदगी टफ थी, पर शीजी कहता है ऐसा नहीं है, उनकी ज़िंदगी पहले बहुत ज़्यादा टफ थी पर अभी तो बहुत आसान हो गई है। एक वक्त था जब उन्हें सच में बहुत मुश्किल दौर से गुजरना पड़ा था। शीजी कहता है बस फेंग आंटी की ज़िंदगी टफ नहीं है, सबकी ज़िंदगी मुश्किलों से भरी हुई है। जो चीज़ उसके लिए इजी हो वो दूसरों के लिए टफ हो सकती है और जो उसके लिए टफ हो वो दूसरों के लिए इजी हो सकती है। बस सबके देखने का नज़रिया अलग अलग होती है। अदरवाइज सबके ज़िंदगी में मुश्किलें हैं, सबकी ज़िंदगी में परेशानियां हैं। वहाँ लैंड लेडी शाओचुन की मॉम और फेंग आंटी भी काम कर रही थी। लैंड लेडी जो फेंग आंटी को उनके पति के पास पहुंचा दी थी, इसके लिए फेंग आंटी लैंड लेडी की तरफ शुक्रगुजार थी। पर लैंड लेडी जब फिर से शो ऑफ करने लगती है तब फेंग आंटी इरिटेट हो जाती है। वैसे लैंड लेडी को ना फेंग आंटी के साथ अलग से बात करनी थी, पर उन्हें मौका ही नहीं मिल रहा था।
इसलिए वो भारी बास्केट उठाने जाती है ताकि ये देख के फेंग आंटी उनके पास आए उनकी मदद के लिए। थोड़ी दूर आके लैंड लेडी फेंग आंटी को कुछ पैसे देती है, पर वो थोड़ी ना उनसे ऐसे पैसे ले सकती थी। लैंड लेडी तो फेंग आंटी से माफ़ी मांगती है और वो ये भी एडमिट करती है कि वो सबके सामने कुछ ज़्यादा ही शो ऑफ करती है क्योंकि उन्हें शो ऑफ करना पसंद है। वो ये भी मानती है कि वो कभी-कभी कुछ ज़्यादा ही रूड तरीके से बात कर देती है। उनके दिल में जो होता है वही उनके ज़बान पर भी होता है, वो कुछ सोच के नहीं बोलती। फिर वो ज़बरदस्ती फेंग आंटी के झोली में पैसे रख देती है। फेंग आंटी को ना तब रोना आ जाता है और बाद में वो भी लैंड लेडी से माफ़ी मांगती है उनसे जलने के लिए। वो क्या है ना, बात करने से कभी-कभी बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी चुटकी में सॉल्व हो जाती है। ठीक जिस तरह से इनके बीच बात करने से इतने दिनों की दूरियां मिट गई थी। आज तो ये सब बहुत थक गए थे। जाते वक्त शीजी इनकी वीडियो कर रहा था। रास्ते में इनकी मुलाकात स्कूल के कुछ बच्चों से होती है जो हू को देख के उसे सैर सैर कह के पुकारते हैं। उनके मुंह से सैर शब्द सुन के हू को बहुत अच्छा लगता है। इतने थकान में भी हू के चेहरे पे हंसी खिल उठती है। अगले दिन शाओचिन की बेटी को मैथ की प्रॉब्लम सॉल्व करनी थी, पर उसे ना मैथ बिल्कुल भी पसंद नहीं था। उसकी मॉम जितनी बार उंगलियों में गिनती सिखाती थी वो हर बार एक उंगली स्किप करके गिनती करती थी, जिस वजह से हर बार उसे अपनी मॉम से डांट पड़ती थी। उसे आज डांट नहीं खानी थी, इसलिए वो शुहोंग से रिक्वेस्ट करती है उसकी मैथ की प्रॉब्लम सॉल्व कर देने के लिए। अब वो इतनी बार रिक्वेस्ट करती है कि शुहोंग को राज़ी होना ही पड़ता है, पर उसके मॉम को पता चल ही जाता है क्योंकि वो अपनी बेटी को बहुत अच्छे से जानती थी। ये सब करना उसकी बस की बात नहीं थी। वो सारे आंसर को इरेजर से पोंछ देती है और उसे फिर से सॉल्व करने के लिए बोलती है। और इस बार तो शुहोंग भी उसकी मदद नहीं कर सकती थी। वह शीजी को पैसों को लेके इतना फिक्र करते देख उसका दोस्त कहता है, काश वो ग्रेजुएशन कंप्लीट करके विदेश में एक अच्छी जॉब लेता तो आज वो उसकी मदद कर पाता। शीजी कहता है अगर वो विदेश रहता तो जब उसका मूड ऑफ होता है तब कौन उससे बात करके उसका मूड हल्का करता, कौन इतनी अच्छी अच्छी खाना खिलाता। ऐसे में शीजी के दोस्त के पास शुहोंग का कुछ ऑर्डर आता है तब उसका मूड झट से ठीक हो जाता है और वो उसके दोस्त को अच्छी अच्छी चीज़ें पैक करने के लिए बोलता है। उसे इतना एक्साइटेड देख के उसका दोस्त कहता है अगर उसे ही सब करना है तो वही जाए डिलीवरी देने। तो शीजी कहता है नहीं, उसे नहीं जाना, पर बाद में वो खुद ही आता है डिलीवरी देने। अगले सीन में हम देखते हैं आज शुहोंग खुद ही उस बोर्ड को जिसमें उसने बहुत सारी यादें चिपकाई थी वो शीजी को दिखाने ले आती है। आज तो वो शीजी से अपने दोस्त के बारे में भी बता देती है। वो उसे बता देती है कि वो किस वजह से यहाँ आई थी। बात करते करते शुहोंग रो पड़ती है और शीजी को समझ में नहीं आता कि वो शुहोंग को कैसे कंफर्ट करेगा। बाद में जाते वक्त शीजी के पास शुहोंग का मैसेज आता है। वो लिखती है कि आज वो उसके साथ ये बातें शेयर करके बहुत हल्का महसूस कर रही है और वो बहुत खुश भी है। तब शीजी भी एक्साइटेड होके लिखता है कि वो भी बहुत खुश है उससे बात करके। उसके तुरंत बाद ही उसे बहुत अजीब लगता है ऐसे रिप्लाई देने के लिए। कहाँ उसे शुहोंग को कंफर्ट करना था, पर उसके बदले वो ये क्या उल्टा सीधा लिख दिया। इनके गाँव की वीडियो शूट हो गई थी तो अगले दिन शीजी उन्हें दिखाने ले आता है। वीडियो ना बहुत अच्छी बनी थी और एंड में ये जो गैलेक्सी दिखाते हैं, इससे सबको क्यूरियोसिटी होती है कि ये जगह कौन सी थी। शीजी तब सबको वहाँ ले जाने की बात करता है। अगले ही दिन वो सब इस जगह पे चले आते हैं, पर तारे देखने के लिए इन्हें तो यहीं पे रुकना पड़ता रात में, इसीलिए सब अपनी अपनी टेंट लगा के रात होने का इंतजार करते हैं। रात में खाना खाते खाते सब खूब सारी बात करते हैं और बाद में हूँ गाना भी गाता है। अगले सीन में हम देखते हैं सभी अपने अपने टेंट पर सो गए थे, पर इन्हें अभी तक नींद नहीं आई थी, तो दोनों बैठे बैठे बात कर रहे थे। तारे की तरफ देख के शुहोंग को अपनी दादी माँ की, अपनी दोस्त की याद आने लगती है और उन्हें याद करते हुए वो रो पड़ती है। फिर शीजी उसके आंसू पोंछ देता है। थोड़ी देर बाद शीजी उसके लिए अंदर से एक चद्दर लेके आता है और उस पर ओढ़ देता है। पर शुहोंग इतनी सेल्फिश नहीं थी कि पूरा चद्दर वो अकेली यूज करती, वो शीजी पर भी चद्दर ओढ़ देती है। शीजी तब ब्लश करने लगता है। बाद में शुहोंग शीजी से कहती है क्या वो दोनों एक कंपटीशन करे कि कौन पहले बाथरूम के लिए यहाँ से उठता है या फिर कौन पहले सो जाता है। शीजी के लिए दोनों ऑप्शन ही बहुत बचकानी लगती है, पर शुहोंग बहुत सीरियस होकर उससे पूछती है उसे करना है या नहीं। तब शीजी भी भला क्या कहता, वो राजी हो जाता है। क्योंकि दोनों एक ही चद्दर के अंदर थे इसलिए दोनों ही अजीब फील कर रहे थे। कभी शुहोंग शीजी की तरफ देखने लगती है तो कभी शीजी शुहोंग की तरफ देखने लगता है और ऐसा करते करते जिसने कंपटीशन रखी थी वही पहले सो जाती है। पर शीजी की हालत तो खराब हो रखी थी, उसके कान में से शायद धुआं निकल रहे थे। बहुत टाइम बाद वो थोड़ा नॉर्मल होता है और अगले दिन सुबह शुहोंग शीजी से दूर दूर रहने की कोशिश कर रही थी। जिस गाड़ी से शीजी जाने वाला था उस गाड़ी से शुहोंग को नहीं जाना था, इसलिए वो दूसरे गाड़ी में बैठना चाहती है। शीजी तब ऐसा फील कर रहा था कि शुहोंग उसे इग्नोर कर रही है और सच में वो उसे इग्नोर ही कर रही थी। अगले सीन में हम देखते हैं दमाई का मन शांत हो गया था, अब वो फिर से इंस्पायर्ड हो गई थी, उसे फिर से अपनी नोवेल लिखनी थी, इसीलिए वो यहाँ से अपनी बैग पैक करके घर जा रही थी। दिया दमाई के लिए खुश भी थी और उसके जाने से अपसेट भी। वहाँ दादी माँ ब्रेकफास्ट के वक्त शुहोंग के आने का इंतज़ार कर रही थी। हर रोज़ तो वो अब तक आ चुकी होती है, पर आज उसे ना आते देख वो शीजी से कहती है उसे बुलाने के लिए। वहाँ से लौटने के बाद शीजी का मन नहीं कर रहा था शुहोंग के साथ खुद जाके बात करे, तो वो पहले मना कर देता है, पर बाद में उसे दादी माँ के उल्टे सीधे एजम्पशन से ज़्यादा तो शुहोंग को बुलाना ही ठीक लगता है। अगले सीन में हम देखते हैं दिया शुहोंग से उसके और शीजी के रात में तारे देखने के बारे में बात करती है। वो उससे पूछती है क्या उसने उनके रिश्ते को आगे बढ़ाने के बारे में सोचा है। शुहोंग भी इस बारे में बहुत कंफ्यूज थी क्योंकि वो तो बस यहाँ पर घूमने के लिए आई थी, इन सब के बारे में उसने कभी सोचा भी नहीं था। पर जिस तरह से बात आगे बढ़ रही थी उसे भी समझ नहीं आ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए। तब दिया उससे प्यार के कुछ बेसिक सवाल पूछती है, जैसे कि क्या उसे शीजी को देख के अच्छा लगता है, क्या वो हैप्पी फील करती है, या फिर पास्ट में अगर उसका कोई क्रश रहा हो तो उसे देख के वो जैसे एक्साइटेड फील करती थी, क्या वो शीजी को देखकर भी सेम एक्साइटेड फील करती है। शुहोंग हाँ कहती है तो दिया एक्साइटेड होके कहती है बस क्लियर हो गई बात, वो भी शीजी को पसंद करती है। तो वो इतना ना सोचे और शीजी से दूर भागने की ज़रूरत नहीं है उसे, बात जैसे चल रही है वैसे ही आगे बढ़ने दे, वो सब कुछ अपने आप ही ठीक हो जाएगा।